प्यार की कहानी में सवी और रजट का ये मजबूरी वाला रिष्टा आखिरकार शादी के मंदब तक पहुँद जगा है आखिरकार सवी और रजट शादी के बंधन में बंधने जा रही हैं लेकिन ईशा को ये शादी मंजूर अब भी नहीं है इशा अभी सवी से कह रही है कि हम जरूर उस छोटी बच्ची सहीं को बचाना चाते हैं लेकिन उसे बच्चाने का कोई और वास्ता भी तो हो सकता है जरूरी तो नहीं कि तुम्हीं अपनी जिंदगी ही भरबात करनी पड़े शो की आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे सवी इशा को समझाने की कोशिश करेगी और यहां इशा करने वाली है सबसे बड़ा खुला सा शो की आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे इशा सवी को बताने वाली है उसे समझाने वाली है इशान और रजट के बीच का फर्ग इशा सवी को बताएगी कि इशान दिल का अच्छा था लेकिन ये रजट दिल से भी खराब है और मूँ से भी इशा सवी को इशान के बारे में बताने का फैसला करेगी वो सवी से कहेगी कि आज तक उसने सवी से कभी नहीं खा लेकिन ये रज़त बिलकुल भवर पाटल जैसा है रज़त का दिल कैसा है पता नहीं लेकिन उसकी जुबान भवर पाटल जैसी है और हमने एक भवर पाचिल से बड़ी मुश्किल से अपनी जिन्दगी छोटाई है और उसमें हमसे हमारा काफी को छीन भी लिया अब दूसरे भवर पाचिल को अपनी जिन्दगी में मत आने दो यहां पर ईशा सवी को समझाने की बहुत कोशिश करेगी उसे सच दिखाने की बहुत कोशिश करेगी लेकिन सबी अब क्या करती है शो के आगे आने वाले एपिसोट में देखना होगा